हम बात करेंगे ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में कि किस प्रकार से ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई, वो भारत आई और भारत में आने के बाद में उसने बंगाल का जो क्षेत्र था उस पर अधिकार करके पूरे भारत पर अपना अधिकार कर लिया। तो बात करते हैं सबसे पहले ईस्ट इंडिया कंपनी की। देखो, ईस्ट इंडिया कंपनी जो है उसकी हम बात करें तो तेईस सितंबर, तेईस सितंबर, तो तेईस सितंबर 1600 को क्या हुआ था? तेईस सितंबर 1600 को लंदन में कुछ व्यापारियों ने मिलकर, लंदन में कुछ व्यापारियों ने मिलकर एक कंपनी की स्थापना की जिसे ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से जाना गया। अब कंपनी की तो स्थापना हो गई। अब इस कंपनी ने चाहा कि हम जो एशिया के पूर्व के जो देश हैं उनके साथ क्या करें, व्यापार करें। तो पूर्व के देशों के साथ व्यापार करने की इनकी इच्छा थी और 23 सितंबर 1600 को ईस्ट इंडिया कंपनी स्थापित हुई। तो ईस्ट इंडिया कंपनी की क्या हुई, स्थापना। अब ये तो हो गई स्थापना। फिर आगे क्या किया इन्होंने, ये ईस्ट इंडिया कंपनी के जो लोग थे, व्यापारी थे, इन्होंने 31 दिसंबर 1600 को ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग ब्रिटेन की महारानी के पास पहुंचे और ब्रिटेन की महारानी थी एलिजाबेथ प्रथम, एलिजाबेथ प्रथम। तो महारानी एलिजाबेथ प्रथम के सामने उपस्थित हुए और उनसे चाहा कि हमें पूर्व के देशों के साथ व्यापार करना है। तो महारानी एलिजाबेथ ने उन्हें क्या प्रदान किया, तो ब्रिटेन की महारानी ने उन्हें अधिकार पत्र प्रदान किया और इस अधिकार पत्र के माध्यम से ईस्ट इंडिया कंपनी के जो व्यापारी थे या ईस्ट इंडिया कंपनी के जो लोग थे उन्हें पूर्व के देशों के साथ, पूर्व के देश या हम बोल दें एशिया के पूर्व के देशों के साथ व्यापार करने का उन्हें एकाधिकार प्राप्त हुआ। व्यापार करने का क्या प्राप्त हुआ, एकाधिकार।
इससे अभिप्राय ये है कि ईस्ट इंडिया कंपनी के अलावा और बहुत सारी कंपनियाँ कहाँ पर थी? लंदन में थी। लेकिन व्यापार करने की जो अनुमति मिली वो सिर्फ और किसे मिली? ईस्ट इंडिया कंपनी को ही मिली। तो ईस्ट इंडिया कंपनी के अलावा और जो ब्रिटेन की कंपनियाँ थी वो पूर्व के देशों के साथ व्यापार नहीं कर पाएँगी, क्योंकि अनुमति किसे मिली थी? ईस्ट इंडिया कंपनी को मिली थी। तो इस प्रकार से 23 सितंबर 1600 को ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी लंदन में, और 31 दिसंबर 1600 को ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ प्रथम ने उन्हें ये अनुमति प्रदान कर दी कि वो पूर्व के जो देश हैं, ठीक है, उनके साथ क्या कर सकते हैं, व्यापार कर सकते हैं। तो उन्हें एकाधिकार प्राप्त हो गया। इधर हम बात करें तो देखो इस समय 1600 के आसपास क्या था? मुगल काल चल रहा था। कौन सा काल चल रहा था? मुगल काल, ठीक है। तो यहाँ पर भारत का जो शासन था वो मुगलों के माध्यम से संचालित हो रहा था। अब खाली अंग्रेज ही भारत नहीं आए, ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग ही भारत नहीं आए, बल्कि बहुत सारी कंपनियाँ आई थी, जैसे पुर्तगाली भी भारत आए थे, पुर्तगाली भारत आए थे, डच भारत आए थे, व्यापार की बात कर रहे हैं, अंग्रेज भारत आए थे और फ्रांसीसी भारत आए थे। तो इस प्रकार से अगर हम देखें तो देखो पुर्तगाली, डच, अंग्रेज और फ्रांसीसी, ये सभी व्यापार करने के उद्देश्य से भारत में आए थे। और उस समय व्यापार की दृष्टि से भारत उन्नत देश था और भारत के मसाले बहुत प्रसिद्ध थे। तो अगर हम यहाँ पर बात करें तो इनमें आपस में संघर्ष चला और इस संघर्ष में अंततः कौन सफल रहे? इस संघर्ष में अंततः अंग्रेज सफल रहे और अंग्रेजों का एक प्रकार से अधिकार हो गया किस पर? भारत पर। अब देखो क्या हुआ। फिर अगर हम बात करें तो 1604 ईस्वी में, 1604 ईस्वी में एक किले का निर्माण किया था। 1604 ईस्वी में क्या बनाया था? एक किला। और वो किला कहाँ पर बनाया था? मद्रास, और वर्तमान में इसको क्या कहते हैं हम? चेन्नई। किले का क्या नाम था? तो किले का नाम था सेंट जॉर्ज।
तो सेंट जॉर्ज जो फोर्ट बनाया गया, जो किला बनाया गया, वो अंग्रेज़ों के माध्यम से बनाया गया था, ईस्ट इंडिया कंपनी के माध्यम से बनाया गया था। और वो कहाँ पर बनाया गया था? ये बनाया गया था मद्रास, या वर्तमान की बात कर लें चेन्नई। किले का निर्माण इन्होंने मद्रास में किया। फिर इन्होंने 1612 ईस्वी में क्या किया? 1612 ईस्वी में इन्होंने सूरत में अपनी स्थायी, सूरत में कैसी स्थायी जो व्यापारिक कोठी है वो खोली। तो सूरत में स्थायी व्यापारिक कोठी अंग्रेजों के माध्यम से खोली गई। तो इस प्रकार से अंग्रेजों ने 1604 ईस्वी में एक किले का निर्माण किया जो मद्रास में बनाया गया था, जिसका नाम था सेंट जॉर्ज फोर्ट। और 1612 ईस्वी में सूरत में इन्होंने अपनी व्यापारिक कोठी स्थापित की। फिर आगे बात करें तो देखो 1707 ईस्वी में क्या हुआ, जो औरंगजेब थे, शक्तिशाली अंतिम जो मुगल सम्राट थे औरंगजेब, उनकी मौत हो गई। और उनकी मौत होने के बाद में उनके जो उत्तराधिकारी थे वो क्या थे? कमज़ोर थे, अयोग्य थे। तो उनकी कमजोरी का फ़ायदा किसे मिलने लगा? अंग्रेज़ों को या ईस्ट इंडिया कंपनी के लोगों को मिलने लगा। इधर हम बात करें सत्रह सौ सत्तर, सत्रह सौ सत्रह, तो सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में क्या हुआ था? सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में जो मुगल शासक थे, मुगल बादशाह थे, और उन मुगल बादशाह का नाम था फर्रुख सियर। फर्रुख सियर। तो मुगल बादशाह कौन थे? फर्रुख सियर थे। अंग्रेज जो थे वो फर्रुख सियर से मिलते हैं और उन फर्रुख सियर को उन्होंने क्या तीन हजार रुपये नजराना दिया। तीन हजार रुपये क्या दिया? नजराना। तो फर्रुख सियर से मिलने के बाद में अंग्रेजों ने क्या किया, अपने प्रभाव को बढ़ाने के लिए तीन हजार रुपये का नजराना इन्होंने मुगल सम्राट को सौंपा और उससे मुगल सम्राट ने अंग्रेजों को क्या प्रदान कर दिया? उन्होंने अंग्रेजों को एक तो अड़तीस गांव, अड़तीस गांवों की क्या दे दी? जमींदारी।
तो अड़तीस गांवों की तो जमींदारी दे दी और साथ में क्या प्रदान किया, इसके अलावा कंपनी, जो ईस्ट इंडिया कंपनी की हम बात कर रहे हैं, तो ये ईस्ट इंडिया कंपनी का जो शुल्क लगता था, ठीक है, कंपनी का क्या लगता था, सीमा शुल्क, उस सीमा शुल्क को क्या कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया। इस प्रकार से कंपनी की जो वस्तुएं थी, कंपनी के द्वारा निर्मित जो वस्तुएं थी, वो बिना सीमा शुल्क के भारत में एक जगह से दूसरी जगह जाने लगी और उन पर लगने वाला जो शुल्क था वो फ्री हो गया, तो पैसे भी कम लगे और उसका फ़ायदा कंपनी को होने लगा। तो इधर सत्रह सौ सात ईस्वी में मुगल बादशाह फर्रुख सियर ने एक फरमान जारी करके, ठीक है, अड़तीस गांवों की तो जमींदारी दे दी और कंपनी के जो वस्तु हैं उनको सीमा शुल्क से क्या दे दी, मुक्ति दे दी, और मात्र कितने हज़ार रुपये में, तीन हज़ार रुपये में। और इसके कारण क्या हुआ, कंपनी का जो हस्तक्षेप था वो कहाँ पर बढ़ने लगा, बंगाल में बढ़ने लगा। तो कंपनी का क्या बढ़ा, हस्तक्षेप, और वो हस्तक्षेप कहाँ पर बढ़ा, बंगाल में। तो ये बड़ा प्रभाव रहा किसका, कंपनी का। तो कंपनी का हस्तक्षेप बंगाल में बढ़ने लगा। अब अगर हम भारत की बात कर लें, किसकी बात करें, भारत की। तो भारत की बात करें तो देखो थोड़ा सा मानचित्र के माध्यम से इसको अच्छे से समझेंगे। थोड़ा सा इधर बड़ा बन गया है। अगर हम भारत की बात कर लें तो देखो, एक तो भारत का ये वाला क्षेत्र, एक भारत का ये वाला क्षेत्र, एक भारत का ये वाला क्षेत्र। इस प्रकार से भारत में तीन प्रेसिडेंसियां हुआ करती थी, एक बंगाल, दूसरा बम्बई और तीसरा मद्रास। इन सब में सबसे बड़ा जो क्षेत्र था वो बंगाल था। इस बंगाल में कौन-कौन से क्षेत्र आते थे, तो इसमें उड़ीसा, ठीक है, बंगाल और बिहार, ये तीन क्षेत्र इसमें आते थे और इन तीनों क्षेत्रों का आकार बड़ा था और संसाधनों की दृष्टि से या आर्थिक दृष्टि से ये उन्नत प्रदेश था। तो भारत में सबसे पहले अंग्रेजों ने सोचा कि इस क्षेत्र पर क्या हो जाए, अपना अधिकार हो जाए। तो इधर से बंगाल में हस्तक्षेप करने का मौका मिल गया अंग्रेजों को और उसके कारण ही आगे जाकर के एक प्रसिद्ध युद्ध हुआ जिसे प्लासी के युद्ध के नाम से जाना जाता है। तो प्लासी का युद्ध हुआ, उसका कारण ये हुआ कि धीरे धीरे बंगाल में हस्तक्षेप किसका बढ़ने लगा, अंग्रेजों का बढ़ने लगा। तो हम बात करते हैं प्लासी का युद्ध। करते हैं प्लासी का युद्ध। अब प्लासी का युद्ध शुरू हुआ उससे पहले की हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो अपनी हेडिंग हो जाएगी प्लासी का युद्ध, प्लासी का युद्ध। और ये प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो प्लासी का युद्ध हुआ था तेईस जून को और सत्रह सौ सत्तावन को। तो तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को विश्व प्रसिद्ध युद्ध हुआ जिसे प्लासी का युद्ध कहा जाता है और इस युद्ध से अंग्रेजों का और अधिक हस्तक्षेप बढ़ गया किसमें, बंगाल में। अब बात करते हैं बंगाल की। तो देखो, बंगाल का जो नवाब था, बंगाल का नवाब, अब नवाब किसको बोलते हैं कि जैसे कहीं कहीं पर राजा बोला जाता है, ठीक है, तो एक प्रकार से बंगाल का जो शासक था उसको क्या कहा जाता था, नवाब कहा जाता था। और उसका नाम था अली वर्दी खां, अली वर्दी खां। तो अली वर्दी खां बंगाल का नवाब था और सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में, तो सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में नवाब का जो शासक था, सॉरी बंगाल का जो शासक था अली वर्दी खां, उसकी क्या हो गई थी, उसकी मृत्यु हो गई। अब बंगाल का जो नवाब था वो हट गया, तो इसी की जो सबसे छोटी बेटी थी उसका पुत्र, ठीक है, बंगाल का क्या बना, बंगाल का नवाब। तो बंगाल का नया नवाब कौन बना, सिराजुद्दौला।
तो सिराजुद्दौला बंगाल का क्या बना? नया नवाब बना। अब शासक बनने के बाद में ये नहीं चाहता था कि अंग्रेजों का हस्तक्षेप बंगाल में क्या हो, ज़्यादा हो। इधर से हम बात करें तो एक क्षेत्र आता है पूर्णिया। कौन सा क्षेत्र आता है? पूर्णिया। तो बंगाल क्षेत्र में ही एक क्षेत्र था, बंगाल प्रदेश में एक क्षेत्र था पूर्णिया। यहाँ का जो गवर्नर था कि पूर्णिया का जो शासन व्यवस्था जिसके माध्यम से संचालित हो रही थी, ठीक है, उसका नाम था शौकत जंग। शौकत जंग। अब ये शौकत जंग चाहता था कि सिराजुद्दौला के स्थान पर बंगाल का नवाब या बंगाल का शासक कौन बन जाए, वह स्वयं बन जाए। तो शौकत जंग चाहता था कि बंगाल का नवाब वह बने। अब जब ऐसी स्थिति आई, ठीक है, ऐसी स्थिति आई तो अंग्रेजों को एक अवसर मिल गया कि क्यों ना ये आपस में झगड़ते रहें और हम इसका क्या उठा लें, लाभ उठा लें, ठीक है। अंग्रेजों का लगातार जब बंगाल के क्षेत्र में हस्तक्षेप होने लगा, आर्थिक मुद्दों पर सिराजुद्दौला और अंग्रेजों का जब संघर्ष चलता रहा तो इसके कारण क्या हुआ, प्लासी का युद्ध हुआ। और प्लासी के युद्ध की हम बात कर लें तो देखो अंग्रेज अधिकारी थे रॉबर्ट क्लाइव। तो एक तरफ अंग्रेज, एक तरफ तो कौन थे, एक तरफ तो अंग्रेज थे, और दूसरी तरफ कौन था, तो दूसरी तरफ था बंगाल का शासक सिराजुद्दौला। तो बंगाल का शासक सिराजुद्दौला और अंग्रेजों के मध्य में युद्ध लड़ा गया, जिसे प्लासी का युद्ध कहा गया। इधर सिराजुद्दौला का जो सेनापति था, सिराजुद्दौला का सेनापति, इस सेनापति का नाम था मीर जाफर। अब ऐसा माना जाता है कि इस समय अंग्रेजों की सेना मात्र तीन हजार थी और सिराजुद्दौला की सेना जो थी वो विशाल सेना थी, तो लगता नहीं था कि अंग्रेज जीत जाएंगे। तो इन्होंने एक चाल चली और सिराजुद्दौला का जो सेनापति था मीर जाफर, इस मीर जाफर को अंग्रेजों ने क्या दिया, लालच दिया। लालच क्या दिया कि अगर आप हमारा साथ देते हो युद्ध में तो सिराजुद्दौला के स्थान पर हम आपको बंगाल का क्या बना देंगे, नवाब बना देंगे। तो इन्हें ऑफर मिला और ऑफर क्या था, ऑफर बंगाल का नवाब बनाने का इन्हें क्या मिला, ऑफर।
तो बंगाल का नवाब। अब इसके लिए मीर जाफ़र क्या हो गया? तैयार हो गया। अब दोनों के मध्य में जब संघर्ष हुआ, प्लासी का युद्ध लड़ा गया, तो ऐसी स्थिति में सिराजुद्दौला के जो विश्वास पात्र व्यक्ति थे वो तो लड़ते हुए मारे गए और उसे पता नहीं था कि मीर जाफ़र इस अंग्रेज़ों से मिला हुआ है। और मीर जाफ़र ने सिराजुद्दौला का कहा, सिराजुद्दौला को कहा कि आप महल की ओर प्रस्थान कीजिए, और जब ये महल की ओर गया तो वहाँ इसकी क्या कर दी गई, हत्या कर दी गई। तो इस प्रकार प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला की क्या हो गई, हत्या हो गई। सिराजुद्दौला की हत्या हुई तो इसके बाद में बंगाल का जो नवाब बनाया गया वो किसे बनाया गया, वो इनका जो सेनापति था मीर जाफ़र, उसे बंगाल का क्या बना दिया गया, नवाब बना दिया गया। और ये नवाब रहा सत्रह सौ सत्तावन से लेकर तीन साल 1760 तक। अब तीन साल बंगाल का नवाब रहा, अंग्रेज़ों का विश्वास पात्र था, तो अंग्रेज़ों ने सोचा जितना पैसा ये हमें दे सकता है उतना पैसा इससे ले लिया जाए। तो सालाना इससे बहुत ज़्यादा पैसा लेने लगे कौन, अंग्रेज। कि सोने का अंडा देने वाली मुर्गी बन गई कौन, मीर जाफ़र। जितना पैसा ये दे सकता था उतना पैसा अंग्रेज़ों ने ले लिया। और बाद में क्या हुआ, जब ये असमर्थ रहने लगा तो 1760 ईस्वी में मीर जाफ़र को बंगाल के नवाब पद से हटा दिया गया। किसने हटाया, अंग्रेज़ों ने हटा दिया। और इसके स्थान पर बंगाल का जो नवाब बनाया गया वो किसे बनाया गया, तो बंगाल का नवाब बनाया गया मीर कासिम को। तो मीर कासिम की बात कर लें तो मीर कासिम बंगाल के क्या बने, नए नवाब। ठीक है, मीर कासिम विश्वास नहीं करते थे किस पर, अंग्रेजों को। तो उन्हें लगता था कि अंग्रेज जिन्होंने मीर जाफ़र के साथ ऐसा किया वो मेरे साथ भी ऐसा कभी भी कर सकते हैं। तो इन्होंने प्रशासनिक व्यवस्था को मजबूत करने का प्रयास किया बंगाल में, लेकिन भ्रष्टाचार के कारण क्या हुआ, वहाँ की जो प्रशासनिक व्यवस्था थी वो अच्छी नहीं थी। और आर्थिक मुद्दों को लेकर के, आर्थिक मुद्दों को लेकर के मीर कासिम और अंग्रेज़ों के मध्य में क्या बढ़ने लगा, मतभेद बढ़ने लगा, जिसका प्रभाव ये हुआ कि आगे जाकर के दोनों के मध्य में संघर्ष चला, जिसे बक्सर का युद्ध कहा जाता है।
तो इसे बक्सर का युद्ध कहा गया। और ये युद्ध कब लड़ा गया? तो युद्ध लड़ा गया 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ। इतिहास में ये ज़्यादा महत्वपूर्ण इसलिए माना जाता है कि एक प्रकार से इस युद्ध में अंग्रेज़ों को सफलता प्राप्त हुई और बंगाल का जो क्षेत्र था पूरी तरह से अंग्रेज़ों के अधिकार में आ गया। तो बक्सर का युद्ध हुआ। किस किस के मध्य में युद्ध हुआ? तो एक तरफ तो कौन थे? मीर कासिम, जो बंगाल के नवाब थे, और दूसरी तरफ कौन थे? अंग्रेज। इनके मध्य में संघर्ष चला और सफलता किसे मिली? अंग्रेज इस युद्ध में जीत गए। इसका परिणाम क्या निकला? इसका परिणाम ये निकला कि बंगाल, बिहार और उड़ीसा, तो बंगाल में तीन क्षेत्र आते थे, तो बंगाल, बिहार, उड़ीसा, ठीक है। इन क्षेत्रों के कैसे अधिकार? दीवानी अधिकार। तो बंगाल, बिहार और उड़ीसा के दीवानी अधिकार, ठीक है, किसे प्राप्त हो गए? ये प्राप्त हो गए अंग्रेजों को या ईस्ट इंडिया कंपनी को। तो ईस्ट इंडिया कंपनी के पास दीवानी अधिकार आ गए किसके? बंगाल के, बिहार के और उड़ीसा के। दीवानी अधिकार से अभिप्राय कि आर्थिक जो क्षेत्र हैं वो किसके नियंत्रण में आ गए थे? ईस्ट इंडिया कंपनी के नियंत्रण में आ गए थे। तो धन संपदा, संपत्ति, इस प्रकार के जो आर्थिक मुद्दे थे उस पर पूरी तरह से किसका शिकंजा हो गया था? ईस्ट इंडिया कंपनी का नियंत्रण हो गया था। तो बक्सर का जो युद्ध था वो ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है और इस युद्ध में अंग्रेज़ों को सफलता प्राप्त हुई और बंगाल का क्षेत्र अंग्रेज़ों के अधिकार में आ गया। अब अगर थोड़ा सा हम ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में और देखें तो अगर हम बात करते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी और ईस्ट इंडिया कंपनी सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी युद्ध से इन्होंने अपनी भारत में मजबूत स्थिति की थी और वहाँ से लेकर के अट्ठारह सौ सत्तावन तक पूरी तरह से भारत पर जिसका अधिकार रहा वो कौन थे? ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग। कहने का मतलब एक प्रकार से अंग्रेज व्यापारी थे, ठीक है। आगे जाकर के क्या हुआ? आगे जाकर के ये हुआ कि सत्रह सत्ता अठारह सत्तावन में एक क्रांति हुई थी जिसे अठारह सत्तावन की क्रांति कहा जाता है और उस क्रांति में उस क्रांति में ईस्ट इंडिया कंपनी कैसे जैसे करके अपनी सत्ता बचा पाई, अपना शासन यहाँ पर स्थापित रख पाई और उसका प्रभाव ये हुआ कि ब्रिटेन की जो, ब्रिटेन का जो क्राउन था, उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी के पास जो शासन था वो हटा करके अपने अधिकार में ले लिया। तो अट्ठारह सौ अट्ठावन से लेकर अट्ठारह सौ अट्ठावन से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक का जो समय था, उस समय पर भारत का जो शासन था वो ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में नहीं था, बल्कि ब्रिटिश सरकार या ब्रिटिश क्राउन या राजमुकुट के अधिकार में रहा। तो इस प्रकार से सत्रह सत्तावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारत पर अधिकार अंग्रेजों का रहा, जो दो टुकड़ों में रहता है, एक ईस्ट इंडिया कंपनी और दूसरा ब्रिटिश क्राउन। आज के लिए इतना ही।